इस वीडियो में ओसा osazone formation और उसकी मैकेनिज्म बताने वाले हैं। और इसके पहले हमने Carbohydrates में चार और पार्ट अपलोड किए हैं और यह पांचवा पार्ट है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है osazone formation. Osazone formation में हम Glucose को एक्सेस अमाउंट में फेनिल हाइड्राजीन के साथ ट्रीट करते हैं। एक्सेस हाइड एक्सेस मात्रा में फेनिल हाइड्राजीन को ट्रीट करते हैं तब हमको ओसाजोन मिलता है। ओसाजोन, इसी को हम ग्लूकोसाजोन भी कहते हैं। यहाँ पर हमने डी Glucose लिया है तो डी ग्लूकोसाजोन, इन जनरल में हम इसको ओसाजोन कहते हैं। और यहाँ पर ए, एनिलीन जो है बाई प्रोडक्ट के रूप में बाहर और एन एच थ्री अमोनिया। देखिए यहाँ पर हमने स्टार इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पर दो नाइट्रोजन है, तो कौन नाइट्रोजन कहाँ जुड़ रहा है इसलिए हमने यहाँ पर स्टार लिखा है। तो देखिए इस स्टार वाले के पास, स्टार वाले नाइट्रोजन के पास दो हाइड्रोजन है, या दो हाइड्रोजन इस ओ एच के साथ जुड़ कर एच टू ओ के रूप में बाहर निकल जाएंगे और यह एन एच तब जाकर यहाँ C double bond N H के साथ जुड़ जाएगा। तो देखिए सी, यह वाला सी और एच, एच यहाँ पर यह वाला डबल बांड और यह एच टू ओ के रूप में इससे बाहर हो जाएगा। तो यहाँ पर यह स्टार वाला जो जाकर इसके साथ बांड बनाने लगा, जुड़ जाएगा। तो double bond N H, double bond N H, फिर N H, N H, C six H five, C six H five. इसी तरह यहाँ पर भी है, यहाँ कैसे ये हुआ यह मैकेनिज्म हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए मैकेनिज्म में बताते हैं कैसे आया। देखिए इसकी मैकेनिज्म देखिए, यहाँ पर सी डबल बांड ऑक्सीजन, आप जानते हैं Glucose में जो है एल्डिहाइड ग्रुप होता है, यह इसका हाइड्रोक्सिल ग्रुप, और यहाँ पर एच कार्बन नंबर तीन पर एच जो है राइट साइड होता है और ओ एच लेफ्ट साइड। फिर इसके बाद जो है सी ओ एच एच और यहाँ पर C H two O H, ये आपका Glucose. यदि नीचे से कार्बन नंबर दो पर यदि ओ एच राइट साइड है तब हम इसको डी Glucose, यदि यही लेफ्ट साइड आता तो इसको एल Glucose. देखिए मैकेनिज्म में हम पहले एक मोल जो है फेनिल हाइड्राजीन के साथ रिएक्ट कराएंगे। तो एक मोल लीजिए C six H five N H dot N H और एच टू को हम ऊपर लिख देते हैं एन एच टू। आप जानते हैं फेनिल हाइड्राजीन क्या होता है, आपको हम बताते हैं।
थोड़ा सा फेनिल हाइड्राजीन के बारे में जान लीजिए। देखिए N H two, N H two को हम हाइड्राजीन कहते हैं, और यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा तब यह फेनिल ग्रुप जुड़ता है सी सिक्स एच फाइव, यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस होता है तो C six H five N H, C six H five N H, N H two, N H two. तो आप इसको नोट ना करिए। देखिए आगे क्या होता है, यह यह ऑक्सीजन और यह हाइड्रोजन जो है एच टू ओ के रूप में बाहर निकलेंगे, तो आप यहाँ पर माइनस एच टू ओ और यह एन जाके इसके साथ डबल बांड में जुड़ जाएगा। तो देखिए यह आपका कार्बन और यह हाइड्रोजन, तो हम यहाँ इसको लिख लें, और डबल बांड है, डबल बांड यह एन एच जाकर जुड़ेगा, क्योंकि यहाँ से एच टू निकला, एच टू निकला और यहाँ से ऑक्सीजन, तब यह नाइट्रोजन जो है जाकर यहाँ इसके साथ जुड़ जाएगा, और यह स्टार वाला नाइट्रोजन है, तो डबल बांड स्टार वाला नाइट्रोजन, यहाँ से तो दोनों हाइड्रोजन निकल गए, तो यहाँ एक भी हाइड्रोजन नहीं है। फिर एन एच, एन एच, फिर C six H five N H two, C six H five N H two, और बाकी आप जैसे तैसे लिख लीजिए। सी एच ओ एच। देखिए यहाँ पर three times O H H, O H O H, H O H, H O H, तो हम इसी को सी एच ओ एच इसी को तीन टाइम्स लिख सकते हैं, एक दो तीन टाइम्स, और यह बचा जो सी एच टू इसको नीचे, ऐसे जो लंबा पड़ जाता है लिखने में। यह आपका फेनिल Glucose फेनिल हाइड्राजोन है, Glucose फेनिल हाइड्राजोन, हाइड्राजोन। यदि हम Glucose को एक मोल हाइड्रो फेनिल हाइड्राजीन के साथ ट्रीट करें तो हमको Glucose फेनिल हाइड्राजोन मिलता है। आप यहाँ पर डी Glucose भी लिख सकते हैं, क्योंकि डी Glucose लिया है हमने। आप देखिए यहाँ कुछ ऐसा होगा, यहाँ पर यह डबल बांड जो है यहाँ पर आज यह बांड जो है यहाँ पर आएगा तो यहाँ डबल बांड आ जाएगा। फिर यह नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तब यह यहाँ पर डबल बांड है यह यहाँ पर आ जाएगा तो इस पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा। और जब यह हाइड्रोजन अपना बांड देकर निकलेगा बाहर तो एच प्लस के रूप में बाहर निकलेगा, तो एच प्लस और यह माइनस इसके साथ बांड बना लेगा। देखिए देखिए हम अगला स्टेप इसी के नीचे लिख रहे हैं। यह वाला कार्बन यहाँ पर लिखिए और हाइड्रोजन हाइड्रोजन, यहाँ पर एक बांड ब्रेक हो गया और तब एन एच और यह एन एच माइनस था, यहाँ से एच जो प्लस के रूप में निकलेगा तो यह प्लस वाला और यह माइनस वाला एन एच, और यहाँ पर एक एन एच, तो आप एन एच को यहाँ पर लिखिए एन एच को, फिर सी सिक्स एच फाइव है तो सी सिक्स एच फाइव को यहाँ पर लिख लीजिए। फिर देखिए यहाँ पर, यहाँ से तो जो यहाँ से हाइड्रोजन बाहर निकल गया तो यहाँ पर क्या बचा, ओ एच। ओ एच को आप ऐसे दिखाइए और यह बांड यहाँ गया तो यहाँ पर डबल बांड आ गया और बाकी three times C H O H है तो थ्री टाइम्स लिख लीजिए सी एच टू ओ एच। देखिए अब यहाँ पर यह जो नाइट्रोजन है यह मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है और हाइड्रोजन जो है लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो यह डेल्टा निगेटिव और यह डेल्टा पॉजिटिव, तो इनके बीच क्या होता है, हाइड्रोजन बांड बन जाता है, हाइड्रोजन बांड बन जाता है। तब देखिए यह वाला जो बांड है यहाँ पर जाएगा, यहाँ पर डबल बांड और यह वाला बांड यहाँ पर, तो यहाँ से एक बांड ब्रेक होगा और यहाँ डबल बांड आ जाएगा और जो यह बांड है यहाँ पर आ जाएगा तो यह यन, यन और एच के बीच बांड बन जाएगा और यहाँ से यह ब्रेक हो जाएगा, यहाँ से और यहाँ से यह ब्रेक हो जाएगा, तो एन एच टू एक एच यहाँ से और सी सिक्स एच फाइव यह बाहर निकल जाएंगे। देखिए आगे यहाँ से C six H five N H H N H two बाहर निकल जाएंगे, यह बांड यहाँ से ब्रेक, यह बांड यहाँ से ब्रेक, तो C six H five N H two बाहर। और देखिए यह आपका कार्बन, यह आपका स्टार नाइट्रोजन है, तो carbon double bond nitrogen star वाला, और यहाँ एच है तो एच लिखिए, एच एन एच, यह एच कहाँ से आया, या यह वाला एन एच यहाँ पर जुड़ा। और देखिए फिर कार्बन नंबर दो, कार्बन नंबर दो पर यह वाला बांड यहाँ पर आया तो यहाँ पर डबल बांड ऑक्सीजन आ गया और बाकी आप थ्री टाइम्स लिख लीजिए C H O H three times और C H two O H. हमने अभी तक देखिए एक मोल केवल फेनिल हाइड्राजीन लिया, अब दूसरा मोल इसका यूज करेंगे, दूसरा मोल इसका यूज करेंगे C six H five N H फिर एन एच और टू को हम ऊपर लिख दें, हम यह आपकी सुविधा के लिए बता रहे हैं कि ऊपर लिखना। तब देखिए यहाँ से जो है ऑक्सीजन और यहाँ से एच टू, यह जल के रूप में बाहर माइनस एच टू ओ। तब देखिए यह वाला जो नाइट्रोजन है यहाँ पर जाके जुड़ जाएगा और यहाँ सी डबल बांड नाइट्रोजन और बाकी सब जुड़ जाएंगे। तो आप इसको जस का तस लिखिए C H double bond N H star वाला हमने स्टार इसलिए लिखा क्योंकि कौन नाइट्रोजन कहाँ जुड़ रहा है तो इसके पता चले। तो ये पहला जो हमने लिया था फिनाइल हाइड्राजीन उस, उसी का नाइट्रोजन है। तो यहाँ पर डबल बांड ये ऑक्सीजन निकल गया तो यह नाइट्रोजन जाके यहाँ पर जुड़ गया, डबल बांड यन, फिर एन एच, एन एच, फिर सी सिक्स एच फाइव और बाकी C H O H three times है तो थ्री टाइम्स आप लिखिए C H two O H. अब देखिए क्या होता है यहाँ से, फिर हम इसका जो यूज करेंगे, हमने दो मोल, एक मोल यहाँ पर यूज किया, दूसरा दूसरा मोल यहाँ पर, अब तीसरा मोल यूज करेंगे हम। देखिए हम तीसरा मोल अब यूज करेंगे फेनिल हाइड्राजीन, तो C six H five N H N H N H, हम एच टू को ऊपर लिख दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पर यह स्टार और नाइट्रोजन और एच और एक एच यहाँ से, दो एच यहाँ से, तो क्या बाहर निकलेगा एन एच थ्री, एक एन और एक एच यहाँ से, दो यहाँ, एन एच थ्री आपका यानी अमोनिया बाहर निकलेगी। और यह वाला नाइट्रोजन यहाँ जाकर डबल बांड से जुड़ जाएगा, क्योंकि यह वाला आपका पूरा जो है एन एच थ्री के रूप में बाहर निकल गया, तो यह वाला बॉन्ड जाकर यहाँ पर डबल बॉन्ड के साथ जुड़ जाएगा। देखिए हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं, आप सी एच लिखिए, C H double bond N तो एन, फिर यह एन एच तो एन एच, फिर C six H five, C six H five, यहाँ पर फिर यह वाला सी डबल बांड एन, फिर N H, C double bond N, N H, C six H five, three times C H O H three times और C H two O H. यही है आपका फेनिल, यही है आपका ओसाजोन। ओसाजोन इसी को हम ग्लूकोसाजोन भी कहते हैं। आप डी ग्लूकोज लिए हैं तो डी ग्लूकोसाजोन कहते हैं, ग्लूकोसाजोन। यदि हमने रिएक्शन में फ्रक्टोज लिया होता तो यहाँ पर फ्रक्टोसाजोन बनता। इन जनरल में हम इसको ओसाजोन कहते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको इसका मैकेनिज्म समझ में आया तो आप एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।